हे गाइस, आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को मैं बताने वाला हूं कि नए अपडेट, नए प्रोसेस 2024 के में गूगल पे का एक नया अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे बनाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं कि 2024 में गूगल पे का नया अकाउंट कैसे बनाया जाता है तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए। आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को मैं बताने वाला हूं कि गूगल पे का अकाउंट 2024 के नए अपडेट में कैसे बनाएं। दोस्तों, वैसे यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो पड़ी हुई हैं कि गूगल पे का अकाउंट कैसे बनाएं, लेकिन वो वीडियो काफ़ी पुरानी वीडियो है। अगर आप उन वीडियो को देख के गूगल पे में अकाउंट बनाएंगे तो हो सकता है आप लोगों को दिक्कत आ जाए। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग नई वीडियो को ही देख के गूगल पे में अकाउंट बनाइए तो आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल नई और फ्रेश वीडियो बना रहा हूं 2024 में Google pay account kaise banaye. अगर आप इस वीडियो को भी देख के गूगल पे में अकाउंट बनाएंगे तो आप लोगों का अकाउंट इजीली बन जाएगा और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए मैं आप लोगों को फटाफट से बता देता हूं कि गूगल पे में एक नया अकाउंट कैसे बनाते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम जान लीजिए। मेरा नाम है सोनू कुशवाहा और आप सभी लोगों का हमारे इस चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको करना क्या है, गूगल पे एप्लीकेशन को मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जाके डाउनलोड कर लेना होगा और प्ले स्टोर से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड होने के बाद एप्लीकेशन को करेंगे आप लोग फटाफट से ओपन। ओपन करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। अब आप लोग गूगल पे जिस नंबर से बनाना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दीजिए। इसके बाद कंटिन्यू के बटन पे आप लोग क्लिक करेंगे, आपकी ईमेल आईडी यहाँ पे अटैच हो जाएगी और यहाँ पे आप लोग की ईमेल आईडी आप लोग चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लोग चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद एस्पेक्ट एंड कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके नंबर पे ओटीपी आएगा और दोस्तों ध्यान रखना, आप लोग अपना सिम कार्ड इसी फ़ोन में डाल के रखिए ताकि आपकी जो ओटीपी है वो ऑटोमेटिकली फिल हो जाए। अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो अकाउंट है वेरीफाइड हो चुका है, ओटीपी ऑटोमेटिकली फिल हो चुकी है। अब आप लोगों को करना क्या है, इसमें आप लोगों को बैंक अकाउंट को लिंक करना है। आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पे जो लोगो आ रहा है यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे मिल रहा है आप लोगों को सेंड मनी, तो यहाँ मिल रहा है आप लोगों को बैंक, यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे। अब आप लोगों का जिस बैंक में खाता है उस बैंक को सिलेक्ट कर लीजिए। मेरा है बैंक ऑफ इंडिया, तो यहाँ मैं सर्च कर लेता हूँ बैंक ऑफ इंडिया। अब ये बैंक को आप लोग सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप लोग ध्यान रखना, आप लोगों ने जिस नंबर से Google pay account बनाया है वही मोबाइल नंबर आपके बैंक से लिंक होना चाहिए। अब आप लोग जैसे ही यहाँ पे आप लोग बैंक लिंक करेंगे तो आप लोग का जो एडिंग बैंक अकाउंट है वो आप लोग का बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड हो जाएगा। बैंक अकाउंट ऐड होने के बाद कंटिन्यू आप लोग को बोल रहा है यहाँ पे यूपीआई करेंसी, यहाँ पे कंटिन्यू पे आप लोग क्लिक करेंगे, लिंकिंग यूपीआई नंबर, तो यहाँ पे आप लोग के जो नंबर है यूपीआई से लिंक होते हैं। अब आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पे आप लोगों का अगर यूपीआई पिन बना है तो अच्छी बात है, नहीं बना है तो आप लोग बैंक पे क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ मिल जाता है आप लोगों को मैंने यूपीआई आईडीज और यहाँ मिल जाता है आप लोग को forget UPI pin. Forget UPI pin पे आप लोग जो है क्लिक करेंगे। इस पे आप लोग का जो एटीएम कार्ड मिला है उसके जो डिटेल्स है वो आप लोग यहाँ पे डालेंगे। एटीएम कार्ड के जो डिटेल्स है वो आप लोग के एटीएम कार्ड के पीछे मिल जाएंगे। इसका जो एक्सपायर डेट है वो आप लोगों को यहाँ पे एक्सपायर डेट है वो डाल के एरो पे क्लिक कर देना होगा। एरो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों का जो ओटीपी है जनरेट होगा और इसके बाद आपके बैंक में जो नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी आएगी और सिम कार्ड इसी फ़ोन में पड़ा होगा, ओटीपी फेल हो जाएगी। राइट कीजिए। अब बोल रहा है एटीएम कार्ड का जो पिन, तो आप लोग का जो एटीएम कार्ड है उसका पिन डाल दीजिए, राइट कीजिए। इसके बाद आप लोगों को जो अब यहाँ पे सेट करना है यूपीआई पिन, यहाँ मैं सेट कर लेता हूँ, चार अंकों का राइट करूँगा, फिर से आप लोग जो डालेंगे और राइट कर दीजिए, आपका यूपीआई पिन बन जाएगा। अब यूपीआई पिन आप लोगों का जैसे ही बन जाता है, यहाँ से आप लोग बैलेंस वगैरह चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारा जो Google pay account है वो सक्सेसफुली यहाँ पे बन चुका है। अब आप लोगों को किसी को पैसे भेजने हैं क्यूआर कोड के माध्यम से, तो यहाँ मिल जाता है स्कैन एंड, और यहाँ पे आप लोगों को जो है टर्न ऑन करना है, यहाँ से क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे, पेमेंट यहाँ से कर देंगे। अब आप लोग किसी के नंबर के थ्रू भेजना चाहते हैं, पे कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोग जिसके नंबर से जो है पैसे भेजना चाहते हैं उसका जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे आप लोग डाल दीजिए, ठीक है। तो यहाँ मैं डाल देता हूँ मोबाइल नंबर, और जैसे मोबाइल नंबर डालेंगे यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है पे पे क्लिक करने के लिए। पे आप लोगों को यहाँ मिल जाता है, पे पे आप लोग क्लिक करेंगे, जितना अमाउंट भेजना चाहते हैं उतना अमाउंट डालेंगे और एरो पे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे और आप लोग जो बैंक आप लोग की एक से ज़्यादा लिंक है यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए बैंक, मेरी बैंक ऑफ इंडिया पे मैं पे करूँगा। इसके बाद आप लोग अपने बैंक का जो यूपीआई पिन है वो डाल दीजिए और यूपीआई पिन डालने के बाद राइट करेंगे, आपका जो पैसा है वो यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आप लोग जो मोबाइल नंबर से पैसे को ट्रांसफ़र करेंगे। अब आप लोग बैक आ जाते हैं और यहाँ पे आप लोगों को किसी को पैसे भेजने हैं उसके बैंक अकाउंट के जरिए, यानी कि आपके पास उसका खाता नंबर है, नाम है, तो यहाँ मिल जाता है बैंक ट्रांसफ़र। यहाँ पे क्लिक करेंगे और जिसके खाते में पैसे भेज रहे हैं उसका जो अकाउंट नंबर है वो आप लोगों को यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे अकाउंट नंबर आप लोगों को सही से डालना है और इसके बाद यहाँ पे री एंटर में दोबारा से अकाउंट नंबर डालना है। अकाउंट नंबर ऊपर नीचे जो है सेम होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे I F S C code डाल दीजिए। इसके बाद नीचे आप लोगों को जो होल्डर नेम है वो यहाँ पे डाल दीजिए और इसके बाद कंफर्म कर दीजिए और आप लोग जो पैसा यहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हो। यहाँ पे मैंने अपने पेटीएम पेमेंट बैंक की डिटेल ऐड करी है और यहाँ पे मैं सिर्फ एक रुपया भेजूंगा और एरो पे मैं क्लिक करूँगा, पे पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे अपना यूपीआई पिन डालूंगा और राइट करूँगा और यहाँ पे हमारा जो पैसा है वो सक्सेसफुली ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। फिलहाल मेरे बैंक में जो प्रॉब्लम आ रही है इसमें तो इसलिए ये नहीं होगा, लेकिन आप लोगों को मैंने प्रोसेस बता दिया है। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पे पैसे को जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं अकाउंट नंबर के जरिए। मोबाइल का रिचार्ज वगैरह करना है तो आप लोग मोबाइल का रिचार्ज वगैरह भी यहाँ पे आप लोग कर सकते हैं। ये मिल जाता है mobile recharge, D T H, cable, electricity, FASTag, सारे रिचार्ज यहाँ पे आप लोग कर सकते हैं। सो गाइस I hope आप लोग यहाँ पे जान चुके होंगे कि गूगल पे का एक नया अकाउंट कैसे बनाते हैं। दोस्तों गूगल पे का नया अकाउंट बनाने में अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कत परेशानी आ रही है, comment सेक्शन में पूछना मत भूलेगा, मैं आप लोगों को रिप्लाई जरूर से कर दूंगा। सो गाइस फिलहाल के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना, टेक केयर, बाय।